कि बारे में बात कर रहे थे तो या अपने डिफाइन क्या था कि अपने पास एक न्यूपले रियक्शन गटो आपने को भताएं कि न्यूपले रियक्शन होती गभी किवह ह्ता है थैंट नुक्लियर फुजनो COS स्ञार के साथ नुक्लैर फीजारोटनाग्र नसलिक टूटीर तमने इसके अपने फॉनला लिखाता हैं अनुक्रेसिक लिए कि पी करना चाहना चाहे हैं हुआ मास डीके कि कितना मास जो है वो एनर्जी में चेंज हो गया है तो उसको अपने लिख रहे थे रियक्शन के लिए बात कर रहे थे तो डेल्टा एम रियक्शन ठीक है मल्टिप्लाइ बाइ 931.5 यह अपने पास यूनिट आएगी एनर्जी कि क्या मेगा एलेक्ट्रोन ओल्ट तो यह अपने फॉर्मॉला लिखा था तो इस फॉर्मॉली को यूस करके अपन निकाल सकते हैं बस अपने को पता चलना चाहिए कि रियक्शन में कि बिक है डिक्वाइडेल टाम कितना है और एक ज II यूट अपने लिखा था कि इसका युझा एगा हो जो मदल्स का मतल्स अपने पास हो। अगर मैं 1 amu का मास लेता हूं तो 1 amu के मास से अपने पास एनर्जी बनाएंगे और एनर्जी कैसे कल्कुलेट करेंगे तो 1 amu मास से अपने पास इनर्जी बनता है वो बनता अपने पास 931.5 मेगा एलेक्ट्रोनोल्ट तो 1 amu से इतना बन रहा है अपने पास डेली टाइम का चेंज हुआ होगा तो अपने डेली टाइम को मुल्टिप्लाई करेंगे से 931.5 से तो टोटल एनर्जी आ जाएगे के एधिक नुक्ली रीक्शन में कितना एंर्जी चेंज वहा है ठीक है आपने ह Nagas Maa dk के बारे में और उससे अपनों correl 46 करेंगी कि इसको binding energy को तो आज previous यादिव्यकिंडर डाये ओं डालो उसमें क्या मास डीके कहने और बात करना है कि अब्स टरीग lot कर थे हैं कि अपने भबनाने देखो कोई थैसे अगर अपने पास तरीके से रिप्रेसेंट करते हैं इसमें अगर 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 मैं नाइट्रोजन के एक एटम की बात करता हूं इस वाले एटम की तो जब यह एटम बना होगा तो एक तरीके से क्या हो अपने पास की साथ प्रोटोंस और साथ इलेक्ट्रोंस का कॉंबिनेशन हुआ है इन साथ प्रोटोंस और साथ न्यूट्रोंस और साथ इलेक्ट्रोंस के आपस में मिलने से अपने पास नाइट्रोजन बनता है तो अगर तुम क्या करते हो कि अपने पास जो प्रोटोंस है न्यूट्रोंस है और इलेक्ट्रोंस है कि अपने पास एक ए तो कापि सारे इलिक्तौ झांगे और इन इलेक्ट्रों के कंबिनेशन से प्रोट्रों से नेज में के तीनिय के आपस में कंबिनेशन फे पास के बनता एक बनता है इक एम अब यह चीज़ देखा गया है कि अगर तुम क्या करो जितने भी अपने पास ये सब्सेकर थे हैज तो इन सब एटोंमिक पार्टिकल्स का अगर थो आगर इन सबस्क्रटिकन से अगर तुम क्या करते हो कि इस बसे 거리 हैं सब्सक्रोंट में नूट्रों से सद्धी लेक्टों इन तीनों का मतलब इन तीनों प्रोटॉंट्स का मांसmotion साथ न्यूट्रों का मासे डिदो 403 का मासे डिदो उसाइड कर लो साथ को मासे कर लो एक यह पर मैंगहीज अपने बária कि अपने बैर में कितना इमंगज फिसे प्रस रांअ कि इस प्रोट्रों में न९े का जो अपने पास मास होता है accurate value जो भी अपन निकालते हैं अधर मालों कि अपने पास कि है M 2 यह सब अर्षेtakejs नूट्रॉंस यह सब अपने इपस क्या होकि आपस में कंवा इंडिर हों गए उंगे दिखाता है ठीए और वैसे भी मास को एड करो तो अपने पास यह आ रहा है वन इंडिवीज़ वाली देखोगे और यही चीज यह अपने पास अलग आ रहा है जो कि अपने पास कितना रहा है मत्तुछ टेखा गए है कि अपने पास किना होता है जो यह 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 अपने पास M2 से बढ़ा है वह जो साथ एलेक्ट्रोंस ते यसे नाइट्रोजन में साथ प्रोट्रोंस ते और चाउत एलेक्ट्रोन को इंक्लूड कर दो जो साथ एलेक्ट्रोन है उन सब का अगर तो मास्ट टोटल कर रहे हो एंड़ीज वली तो एमवन आ रहा है और यही चीज़ इन पर्टिकल की कॉंबीनेशन से अपने पास एक एसक एक marin क्रणब न मने का प्रोटम में बहुते हैं तो इस तरीके से से अपने आइडीया क्या है कि जब अपने पास वक्ण्म माश्वाइं होगे तो कुछ मास D.K. मतलब उसको जो है कि मास G pretty है energy में क्या हो गया होगा convert हो गया होगा तो इसी चीज़ को अपनिया पर लिख भी लेते हैं सर ये सब अटम्स में होता है सब अटम्स में होता है सो बहुत negligible होता होगा वरना तो वो moles, moles का concept कामी नहीं करता there is mass decay वो अलग concept उस पर वपन बात कर लेंगे there is mass defect या decay during binding of during binding of subatomic particles binding of subatomic particles particles to form atom to form atom कि जब subatomic particles atom बनाने के लिए आपस में combine हो रहे हैं तो मापे कुछ mass difference हा रहा है तो मतलब महाँ पर mass किसमे convert हो गया होगा energy में convert हो गया होगा इसी चीद को अपना आगे continue करते हैं कि according to according to according to according to Einstein mass energy relationship mass energy relationship mass energy relationship equal to mc square okay if there is if there is there is there is a mass decay there is a mass decay yeah mass defect इसको बेपन mass defect भी बोल सकते है mass defect then there must be there must be there must be some energy release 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 during binding of during binding of these subatomic particles these subatomic particles two form atom subatomic particles subatomic particles some energy some energy is given out and that energy is and that energy is called that energy is called binding energy all atomic particles are combined then the energy is released due to mass dk what do we call binding energy okay so this way we say that when we create an atom we are always going to say that when all atomic particles are combined then it will become an atom so this process we have a mass difference so mass difference means mass how much energy is converted so energy release what we call binding energy and everything for mass means that energy is converted so it will be exothermic energy release energy energy release okay now if we have to remove delta m how much mass change so we are saying that m1 is bigger so m1 minus m2 because the sign tells us that energy release because we have written definition there is some energy some energy is given out so we have a nuclear process so we have a nuclear process so we have a energy release because there is mass which is energy change so when we talk about binding energy so binding energy means that neutrons and protons combine together nucleic so nucleic so nucleic there is also energy release nuclear reaction there is mass decay so energy release so here whatever reactions are basically exothermic because there is mass energy convert so m1 minus m2 m1 basically this is the best we can write mass of total mass of total mass of total mass of sub atomic particles we will individual aid particles minus mass of mass of nucleus nucleus atom mass of nucleus mass of nucleus so atomic mass and and here if you know if you know if you if you know you neutrons we will write total mass of atomic particles number of protons z into mass of protons plus neutrons into into mass of neutrons into particles minus mass of nuclei you accurate mass mass can calculate this is this mass of proton mass of neutron mass mass into a of a sum and we you have an one is going जो उसके अंदर पार्टिकल से उनका टोटल अगर अगर अलग से मास किल्कुलेट करते हैं और अपने पास कि एटम जब बन गया उसका तब मास क्या है यही बोला था ना पने तो तो in1 में भी नुक्लेस को भी ले रहा हूं क्योंकि अपने बता है नुक्लेस नूक्लेस हो प्रोटोन से उसके अदर की मास अच्छ इखना चाहे तो नुक्लेस के अगर आपने देके तो Hopeक्रों सो अपनि अवात लिका हैं और Talk दोटल मास उओफ सबढिएटों में फालेगे अंटु तो नुकलेस के अंदर अपने पास किया रहेंगे जेड नंबर में प्रोटंऌ रहेंगे तो नंबर और प्रोटं इन्टू मास ऊफ उफ उन ब्लस rows अल्लस नंबर आप नयोटरों golpe आ समय न अधीया नींगे इन्योटरों आस अिये लिख दीया ग्रिंट्र तो नंबर ओफ न्यूट्रों लेट सिर्च का आपक्यूरेट माज कितना वह तुम तुम तो यह होगा तो यह अपने बंटिंग और यहां यहां पर एक जी जो हुर अपन डिफाइन करते हैं बैंडिंग एनर्जी पर नुकलियों उसको डिफाइन कर लेते हैं कि किस तरीके सपने को तोल करना होगा हम बोलो मार्ष नुकलेस शेयर मास नमबर रखेंगे कि कि आइस में दिको बैंडिंग एनरजी नुकिलिएओं बैंडिग इनर्जी पर नुकिलिएँ सब्सक्राइल उसको आपने से रेल काते हैं इसके उपर नगाज़ते हैं इस तरीके से ठीकितों बैंडिग एनर्जी पर नुकिलिएओं तो सको क्य principalmente करना था उपन क्या बोल रहे हैं कि बंडेंडिंग एनरजी पर नुक्लियों नाम से समझ वा रहा है कि जीश एटम के अपन बात कर रहें तो उसका टोटल बंडिंग एनरजी कितना है डिवाड़ेड वाइउसमें नंबर ओफ नुकलियों तो अपने पास यह पर नुक्लियों की साफ्टे कितना इनरजी रिलीज ह्भा या इनर्जी रिलीस तो हो रहा हैय उतना जद्न आपने पास करेंगा इस्टेबलीटी रहेगा तो इसी चीज़ को अपने stability से भी relate करते हैं कि binding energy binding energy per nucleion is directly proportional to stability कि per nucleion के साब से कितना energy release हुआ है जितना ज़्यादा energy release होगा उतना ज़्यादा अपने पास करेगा उस nucleus का या उस element का stability रहेगा तो इस से related अपने graph बनाते हैं उस graph को भी discuss करी लेते हैं कि किस तरीके से में binding energy per nucleion के साब से stability को प्रेडिट करोंगा और यह बता पाऊंगा कि कौन से elements जो है nuclear fusion reaction दिखाएंगे और कौन से elements जो है nuclear fusion दिखाएंगे ठीक है उस पर बाद में आएंगे उससे पहले पने एक numerical ले लेते हैं जो अपने अभी तक पढ़ा बैंडिंग एनर्जी बैंडिंग एनर्जी पर nucleion इन सब की calculation से related तो देखो क्योंशन अपने पाँ ऐसा कुछ है कि एक क्योंशन लिखो तो लिखना इसमें calculate calculate binding energy and binding energy पर nucleion पर nucleion unit लिखो इन मेगा एलेक्ट्रोन ओल्ट वैसे अपन जातनली मेगा एलेक्ट्रोन ओल्ट में ही निकालते हैं तो इन मेगा एलेक्ट्रोन ओल्ट ओफर नाइट्रोजन ओफ नाइट्रोजन और इसको अपने पता है कि नाइट्रोजन का न्यूक्लेस होता है इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं 14 and 7 ठीक है बागी तुमको दे रखा है क्या-क्या यहां पर कुछ information given है कि मास्व प्रोटॉन मास ओफ प्रोटॉन तो प्रोटॉन का मास देर का इसने एक्यूरेट 1.00783 यूनिफाइड मास यूनिफाइड मास पता होगा एम्यू को ही अपन बोलते हैं इसे तरीके तुमको given है mass of neutron neutron का मास यह तुमको given है कितना 1.00867 एम्यू या यूनिफाइड मास यू ठीक है और neutron का तुमको मास दे तुमको मास दे रखा है nitrogen के लिए कि mass of nitrogen nucleus nitrogen nucleus तो nitrogen के nucleus का मास अपने को दे रखा है कितना 14.00307 यूनिफाइड मास तो वह एम्यू ही हो गया ठीक है किल्कुलेट करो कितना है किवाइड है अपने को MRI 1.50 टाइम है कि अगर अपन मास देफिक्ट कालेंगे तो मास दिफेक्ट जो है अपने पास इल्टाम कै फर्मुला बनाए ता वो लगा लो कि number of protons Z into mass of one proton प्लस number of neutrons that is this element के अपन बात कर रहें उसका mass number minus atomic number into mass of neutron minus क्या हो जाएगा mass of nucleus जिस पे अपन बात करें उसके nucleus का mass ठीक है तो यहां से अपन देखेंगे तो अपने पास यह आ जाएगा मुस्वाले phase में कर दे रहा हूं कि डेल्टा M अपने को निकालना है तो डेल्टा M equal to number of protons कितने है 7 into mass of one proton तो one proton का mass अपने पास कितना था 1.00783 प्लस number of neutrons तो 14-7 करोगे तो 7 ही आ जाएगा अभी तो number of neutrons into mass of one neutron यह अपने पास कितना जाएगा 1.00867 तो सब एटो में मिली है mass तो calculate करने पे भी amu में ही आएगा है calculate करो कितना आ रहा है 0.10655 0.10655 10655 मेरे पास तो कुछ हो लिखा हुआ है cycle grade क्या है 0.1124 0.1124 3 a mu या यू ठीक है तो जब अपने पास nitrogen का nucleus बना होगा तो इतना mass क्या हुआ energy में convert हुआ है तो यहां से अपने को binding energy निकालनी है तो binding energy अपने को पता क्या होता कि binding energy equal to mass defect delta m into 931.5 unit अपने पास रहेगा क्या mega electron volt तो इसको calculate करो 11243 into 931.5 कितना है गई कि निकालो 104.728 104.728 तो उसको 73 लिग दो कि मैंग एलेक्ट्रोन ओल्ट टीकिते binding energy हो गया दूसरा अपने से पूछा था तो देख रहे हो जो कोई पोल रहा था निकलेगा क्या एक एटम से इतना energy निकल रहा है तो तुम एक एटम तो क्या होता है बहुत छोटा सा होता है अगर तुम एक केज़ी या दो केज़ी भी ले लोगे तो उससे जो energy निकलेगी वह बहुत ज्यादा निकलेगी जूल में भी निकालोगे तो टिक है तो यह binding energy होगया और binding energy पर नीकलेओन से पूछा था था तो बैंडिंग एनर्जी पर नेकलेओन अपने पास क्या होता है बैंडिंग एनर्जी डिवाइड़ वाइड बाइड टो नमबर ऑप नुक्लेओं तो नमबर अजिए मांस है निकालो है इस तरी के संपल सा सवाल पूछा जा सकता है बैंडिंग इनर्जी कुपर या बैंडिंग इनर्जी पर न्युक्लियन कुपर समझ मैं के सब चलो बहुत बढ़िया आपने इस चीज पर आते हैं वापस सवाल भी बनेगा इसके लावर को सवाल बनेगा नी तो अपने एक लिए एक्जांपल कर लिए इसे के लिए बाकि कोई वी इलिमेंट बे किस तरीके से तुम से कल्कुलेट करा सकता है तो इस वाले चीज पर आते ह इनर्जी पर नॉक्लियों पर नॉक्लियोन जितना जादा इनर्जी रिलीज होगा इस्टिय้बिलीटी रहेगा क्योंकि उतना जादा इनर्जी अपने पास रिलीज हुआ है तो यहां पर अपने ग्राब बनाएंगे उस ग्राब को अपन ये प्रेडिट करने के लिए यूज कर सकते हैं कि किस टाइप कर रियक्शन हो रहा होगा और कॉन सा नुकली से जो सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा तो तो कैसे आएगा अपने पास यह क्या होगा कि हर एलिमें तो यह देखो यह सा कुछ आएगा ऐसा कुछे ग्राब आएगा तो यह यहां पर जो सबसे ज्यादा अच्छा यह लिख लेए थे यह पर अपने पस क्या इधर अपने लेरका बैंडिंग एनर्जी पर नुकलियॉन और यहां पर अपने ले रखा है क्या उसका मास नमघ या फिर एटम नमघ जो भी बोलना चाहूं ठीक है क्योंकि मास नंबर बढ़ेगा तो अटमिक नमघ बढ़े गाई रिच और यह अपने पास सबसे त सबसे ज्यादा होता है हाइस्ट वेल्यू होती है और उसकी वेल्यू याल रखने ज़र अतनी बस मैं लिख दे रहा हूं इसे उसके बैंडिंग एने जी पर न्यूक्लियन होता अपने पास होता है एट पॉइंट सेवेने अट मेगा एलेक्ट्रों और तो यह हाइस्ट वेल्यू है किसी बीएलिमेंट के लिए अब पूचे कि सबसे स्टेबल नुक्लियस कौन सा है तो इसके बोलते हैं कि अपने पास जो है कोई भी नुक्लियस है जो कि क्या करना चाहेगा मैक्सिमम्टी के इंग करना चाहेगा तो आईरन के इदर जोएका वह ट्वेंटी सिक्स के बाद उनके जो अपने पास आई सटोप सब्सक्राइब तो यह भी अगर आफने तॉलिटी बड़ाना चाहते हैं तो आइरन की तरह अगर आपने को पता है कि आई से हैं आइटर में तो एधर कि आओंगे जो भी नियुकलेस इधर की साइड़ आएंगे इसके राइट साइड में वह इससे हैं बात है क्योंकि इदर जाने बे अपने पास कि और अपने नमबर जो है या मस्तनीं बढ रहा है तो हैवी मस्तलब उसका इडमिक तो जब इस तरह से राइट में पढ़ेंगे तो इधर वाले इलिमेंट में जो राइट साइड में इन सब नुक्लेस में जितने भी डियू एक्टिव एलिमेंट से वह तरीके से स्टेबिलिटी गें करने के लिए लिए ही क्या दिखा रहे हैं तो ओ सब्सक्राइब को अपने पास उसको क्या बोले था पर नुक्लियर फीजन या फ्यूजन कि है विए सब्सक्राइब से स्मॉल आइसोटोब बनता है इधर जो रहेंगे लिमेंट्स कैने आएग्जामपल लिया को इसी तरही हांट्रimen आव्यूजन ट्वाधिडं की साथि चाहेक सब्सक्राइब ये नियुक्लिज की बात कर नहीं हूं करें गुटॉस अपने पहसा थो इसाफ आपने बोलते कि तरफ जाना चाहра है तो उनको माइस इस्मौल है आईरन के रेस्पेक्ट में तो और जाते हैं और इस्मौल बनाते हैं तो उसके पीछे का यह हैं कि नुक्लियर फीजन और नुक्लियर फ्यूजन दो टाइब की रियक्शन्स होती है तो बाइंडिंग एनर्जी में में केमेस्टर में तो इतना ही डिसकस कर रहा हूं इसमें और भी चीज़े आती है वह सब हमको अच्छे से पढ़ाया जाएगा ठीक है तो यह अपने जितना डिसकस केस में कोई दिक्कत हो तो बताओ सर अभी अब बताएंगे कि मोलर कॉंसेप्ट और इसमें के रिलेशन है हाँ बिल्खुल बताएंगे पहले पर इसको कंप्लीट कर लें यह सरी तो सब्सक्राइब उसके कमहशन अपर लिए नहीं किए थे हैं तो इसमें कर्शन लिखना अपने पास कि केंकुलएट कल कुलेट है केल्कुलेट के वेल्लिए वेल्लियू केल्ड पा पी जाब फाल्लओंड लिए-खञा निकालना मतलब करुछाओ य।जो collaborative भालॉविंग रियक्षिं सब कर तो एक रियक्षुन है इसका क्रेक्चिन को इसका इसका रिटिंग कर यह को अपने पास एकर दो वने इसके उपर अपने प्रोटों सके रिबाइन कुछ में होगी तो इसाद के गॉल्यन वे टो इसे अपने गॉर हैसे मास ओफ लीथियम निपलियस मास ऊफ हीलियम निपलियस मास ओफ हीलियम-डियस की ईलियम के निपलियस का मास और अपने पार से बभीन नん तो वेलिए के नहीं है करते हो दो आप थैस नो किसका तो अभी आपन रियक्षिन की बात कर रहें तो रियक्षिन अपने पास क्या लिखेंगे कि जो अपन मास्ट डिफेक्ट्ट निकालेंगे तो रियक्षिन के लिए अपन क्या करेंगे मास ओफ रियक्टेंट्स माइनस मास ओफ प्रोड़क्ट्स यहां पर इस टार्टिंग वाले पार्ट का जो मास यहां पर रिलीज होने वाली है मत्तार मास डिके होने वाला तो अपने को निकाल रहे हैं तो अब अपने को क्या करना है तो यहां पर अपन उल्टा करेंगे प्रोड़क्ट माइनस रिक्टेंट नहीं करेंगे क्योंकि जो प्रोड़क्ट्स की फॉम में न्यूक्लेज मिल रहा है उसका मास जो भी तुमने रियक्टेंट्स लिए उनसे कम रहेगा तो अपन डारेक एकवल टू मास डिफेक्ट इन रियक्ट्षन मुल्टिप्लाइबाइ वही रहेगा अपने पास नाइनने अन्डेट थर्टीवन पॉइंट फफाइफ मेगा एलेक्ट्रों ओल्ट तो यह डेल्टा एम रियक्ट्षन यह निकालना है तो अपने पताए कि रियक्शन हुआ ह होगा मास जो है energy में convert हुआ होगा तो मतलब एक टेंट की फॉर्म में जो न्यूकलेश तुमने ले रखे हैं और जब सब जो सब पर्टेकल उन्हें छोबी में उसका मास ज्यादा रहेगा प्रोडट की फोर्म में जो बनेगा उसका मास कम रहेगा तो में रियक्षिण निकालेंगे तो विल्च निकालने के लिए अपने बास जो है डेल्टा एम रियक्शन इक्वल टू मास ओफ टेंट्स ऐसे लिखेंगे और कहां लिखेंगे हाँ कि समेशन ओफ मास ओफ रियक्टेंट्स ऐसे कर लो जितने भी रियक्टेंट्स है माइनास समेशन ओफ मास ओफ प्रोड़क्ट्स यहां से अपने को निकालना है इसको यूज करके डेल्टा एम इस तरीके से ठीक है तो यहां पर अगर आपने देखेंगे तो अपने पास प्रोड़क्ट में क्या-क्या है बीधियम और प्रोड़क्ट्स के अगर अपने बात करें तो प्रोडक्ट्स में अपने पास क्या है हीरियम का नेरिकert का कितना वाइं और उसका नंबर कितना है दो तो अपने पास क्या जाएगा माइल्क टूवाएं मास चे क्या क्या हो गया अपने को है कि वेल्यू कि क्या करेंगे कि क्योओ टू-5 डिफेक्ट डिट टेश्ट ऐस एक्स फ्लस जड फ्लस 2वाई तो इस तरीके से तुमको जब भी एक reaction आएगी तो पहले इस formula से mass change निकालना है अगर कभी भूल जाओ तो यह concept ज्यादा बढ़िया है कि अपने को बता है कि कोई भी nuclear change हो रहा है चाहे एटम के बनने की बात करें चाहे nuclear reaction की बात करें तो वहां पर mass defect हो रहा है energy change हो रही है अगर अपने पास एक्जोथर्मी के energy रिलीज हो रहा है तो अगर अपने को energy release का magnitude निकालना है मतलग क्यों वेलिए अपने को निकालना है तो अपने को निकालना है तो अपने बताए कि जो product बनेंगे उनका mass कम रहेगा क्योंकि mass decay हो गया वहां पर mass जो है energy में convert हो product करेंगे का ज्यादा रहा होगा product का कम रहा होगा इसलिए कुछ mass energy में convert हो गया तो यह सोच के भी ला सकते हो ठीक है तो यह होगा अपने पास क्यू वेल्यू नेक्स्ट अगर आपन बात करें इसी तरीके का एक और क्योशन अपन लेते हैं देखो क्यू वेल्यू निकालने क्योशन इसमें आसान बनते हैं बस ध्यान रखना है कहां पर क्या करना है एक तुमसे पूछा जा सकता इस तरीके से देखो कि find क्यू वेल्यू कि फॉर फॉलोविंग फॉर फॉलोविंग रियक्शन अचा उपर वाला समझ में आया ना यह कि अपने इसा क्यों कर लें इसमें दिक्कत तो नहीं हां तो फाइंड क्यू वेल्यू जांपर भी दिक्कत है तुरं बोल देना तो यह हैं अपने पास की 2H1 2H1 नियास अपने पास बना क्या हिलियम 4-2 थीका है अब आपने घाप की बार देर क्या बैंडिंग एनर्जी पर निक्लियन की बैंदिंग एनर्जी 5 निक्लियन 4-2 थेलियम हैंड है राइड्रोजन है थे तरह दुक्षका इस टेक्स कर दाद्रीक्त निज लिखिए अर पाइफ लेक्तों और हैंड अब अब अपने को निकालना के क्यों वेल्डियू अब बात कर रहे हैं तो इसमें जो फॉर्मॉला अपने पाफ बनेगा देख उसको सोचने की कोशिस करो थोड़ा कि अगर अपन बात करें तो अपने पास जो है कि एक नुकलियर रियक्शन है तो उसमें अपने वैसे पैरेंट और डॉटर न्यूकलिय की फॉर्म में लिखते हैं लेकिन अपने को इसली समझ वाथा रेक्टेंट सो प्रोडक्ट से तो मैं उससी हिसाप से समझा देता हूं कि अपने पार तो अगर एंटी रिलीज हुआ है तो अपने का बोल सकते कि जो रियक्टेंट्स है इनके ज्यादा रही होगी इस तेबली टीवाइज अपन बात करते हैं कि इनकी स्टेबलीटी क्या रही होगी कम रही होगी लेस्टेबल यह प्रोड़क्ट है तो इसकी स्टेबिट अपन क्या रहे होगी मौर स्टेबल ठीक है अब अगर अपने पास से मौर स्टेबल है तो इसका जो बैंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियनों ज्यादा रहा होगा तो इसका बैंडिंग एनर्जी यह फिलियुक्लियन अपने पास ज्यादा है है यह अपने पास करेगा क्योंकि अपने लिखा है क्या होता १ होता दर्रेक्ली एक क्रोपोर्श्णल होता है आब अपने को निकालना है कि अपने पास जो है कि ताना नीट निकालना चाहता है तो अपने पास क्या हो कि अपने को पर निगया होगा तो प्रोडक्स ज्यादा यसे में बोला कि अपने को पता है कि एनर्जी रिलीज वरा तो ज्यादा मैंसे करेंगे तो जब भी अपने को Q वेल्यू निकालना होगा और अपने को दिया होगा क्या बाइंडिंग एनेर्जी और प्रोड़क्त्स तो यह फोट। अपने को बैंदिंग एनर्जी दिया होगा तब क्यू वेल्यू निकालने के लिए तो यह फोटॉर्मॉला अपने पास लाएगा क्यू वेल्यू कालेट करने के लिए लेट फॉर अगर बेंडिंग इनर्जी दिवर गीवन होगा तो उस हिसाप से ठीक है तो अपने पास अभी क्यों प्रोडक्ट हैं हीलियम का निप्लियस और है इट्रोजन अपने पास क्या है रेक्ट अच्छिन में 931 मृल्टीप्लाइब करें यह तो एंरजी देरक्का न मा तोड़ी तोड़ी दे रखाए वो तो मास को एनरजे में अलवाट कर रहे एसले मल्टिप्लाइब है और एक मैं उससे इतना इनरजी की बात कर रहे ना तो क्लेने अभी। तो देखो अपने पास कि गतना जे रखा है तो हुदिए ने खाना है nggak hall कर एक मिनेट यह है उपने पास हका 20 में ऐलेक्टन अलेज्ट कि है पने पास आप हिले हैगा बात नाज पास तो बढ़े से जादा रहेगा क्योंकि जीरो से जा रहे मतब जीरो से मतब पहला हाइडोजन रहेंगा वुण से स्टाट होगा ही लिए मास मन होता है और अगर अपना आयरन तक जाएंगे तो वहां तक जो इलिमेंट आ रहे हैं उन सब का बैंडिंग एनर्जी पर नुक्लियोन बढ़ेगा हीड्रोजन का कम रहेगा हीजियूम का जादा रहेगा तो उल्टा लिख दिया मैंने तो हीलियम के लिए अपने को बैंडिंग एनर्जी पर नुक्लियोन कितना दें रहा है 20 मेग अल्ट इसमें number of nucleons कितने अपने पास 4 तो इसका जो binding energy आ जाएगा क्योंकि अपन क्या define कर रहे थे एक minute अपन define कर रहे थे कि binding energy per nucleon equal to binding energy divided by number of nucleons तो binding energy अपने को निकालना होगा तो अपन क्या करेंगे number of nucleons that is mass number into binding energy per nucleon तो अपने को binding energy per nucleon दे रखा है ठीक है तो helium अपने पास product में है तो उसमे number of nucleon हो गया कितना इस formula से निकाल रहोंगे number of nucleon अपने पास हो गया क्या 4 binding energy per nucleon अपने पास हो गया कितना 20 मिनस adapted में अगरदेखोगे तो रियक्टेंट में अपने पास है hydrogen है और hydrogen भी कितने है तो यहां से अगर करोगे तो अपने पास कितना आजाएगा यह तो यह दो फोर्मुला हो सकता अपने पास क्यों वेल्यू निकालने का या तो तुमको बैंडिंग एनर्जी दे सकता है यही दो कोशन बनेंगे यहां पर इसकलाव कुछ नहीं बन सकता कि बैंडिंग एनर्जी दे सकता है या बैंडिंग एनर्जी पर नुकलियों दे सकता है तो Binding energy के साब से पर अपन प्रोड़क्ट मैनास करते कि Binding energy products मैंडिंग energy of reacting और जब मास अपने को दिया होगा मास डिफेक्ट अपन केलकुलेट करके डेल्टा एम निकालके तो डेल्टा अपने पास डियेक्षेट एंड-बाइनस प्रोडिट का मास करना है और फिर उसको मुलिटीप्लाइ क्या होती हैं कितने टाइप की हैं कैसे एलफा बीटा पार्टिकल केल्कुलेट करते हैं और नुक्लेर फीजन होगा नुक्लेर फ्यूजन होगा कैसे अपन देखते हैं है तो यह अपने पास अब अब अपने को एक और बात करनी है कि बहुत दिन ओपने किसीं ेस कि सार्ण नूकलिय में तो बहुत सारे प्रोटौन्स होते हैं और उनके भी इतने सारे नूकलिय स्में इतने सारे प्रोटौनं साथ कैसे रह पा रहे हैं तो इसके पीछ अपने एक प्रिंसीपल है उसके बेसिस पर एक्स्पेंड करते हैं तो यह अपने बाद लास्ट टोपिक रहेगा न्यूक्लियर केमस्ट्री का कि प्रिंसीपल ओफ प्रिंसीपल ओफ प्रिंसीपल ओफ नूकलियस QuINGS सिह इस्टेबिती कि नूकलियस इस्टेवल शु REALLY कि आաղोजिक लगा रहें तो इसमें भी वैसे कापर सारे कंसेफ्ट है लेकिन अपने काम का एक ही है तो बात कर लेते हैं तो आपनेश को एकस्पेइन करते हैं व deficit किसाफ से तो बात में आएंगे पहले है अपने पास न्यूक्लियस के अपन बात करें और उसी छोटे से न्यूक्लियस में अपने पास कापी सारी न्यूट्रोंस न्यूट्रोंस के ऊपर तो कोई चार्ज नहीं यह समाज में राता है लेकिन प्रोट्वन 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 प् है अब basically आपन बोल रहे कि नुकलिस तोष टेवल इसी तरीख इसी लॉजह से अपने पार इतने सारे से इस्टेवल है इतने सारे सारे सबस्टांस बन रहें तो कुछ तो क्या होगा इस रिपल्सन को overcome करणए के लिए कि टू over come this repulsion Do overcome this repulsion अपन बोलते है कि nucleus में क्या होते ? especially type का interaction होता है जिसको अपन क्या बोलते है arm covering nuclear force to nucleus के अंदर क्या होते है basically nuclear force होता है the nuclear forces ठीके जिसे gravitational force चन्दर में रिपल सब्सक्राइं को सचा है कि इतना रिपल सने तूसको वह पर यह पर आपने पास सोच रहे उसके साफ से तो नहीं हो सकता तो देड मस्त भी और एट्रेक्टिव पॉर्स तो क्या है उसको अपने नाम दे दिया क्या नूक्लियर पॉर्स ठीक है तो नुक्लियस के अंदर एक special type का पॉर्स होता है जिसको अपन क्या बोलते हैं नुक्लियर पॉर्स टू बैलेंस रिपल्सन ड्यू टू प्रॉटॉन प्रॉटॉन ठीक है तो इसको अपन ऐसे डिफाइन करते हैं तो नेक्स रेडिंग अपने पास में इसी के बारे में बात रहेगी कि प्रॉपर्टीस या करेक्टर स्टिक्स के बारे में बात करें अपन किसकी नुक्लियर पॉर्स का तो यहां पर लिखना होगा अपने को कि करेक्टर स्टेक्स करेक्र स्टेक्स ओफ नुक्लियर पोर्सेज की नुक्लियर पोर्स की क्या-क्या प्रोपर्टी दोती हैं तो पहली चीज तो अपने लिखी दिया कि इसमें अपने पास क्या रहेगा एट्रेक्शन का रहेगा कि इस पोर्सेज इस आर एट्रेक्टिव एट्रेक्टिव इन नेचर तो यह तुमारे स्कूल एग्जाम के उशान आ सकता है कि राइक तब फाइफ प्रोपर्टिज ओफ नुक्लियर पोर्सेस तो एट्रेक्टिव होते हैं एंड वर्क्स बिट्वें कि मतलब नूत्रों कीवई के बीच भी और कांटा है कि अगर अपने पाथ न्यूक्लियर पोर्स के अपन बात कर रहे हैं तो जिस स्ट्रेंग से अपने पास न्यूट्रों न्यूट्रों रहेगा जो मेगनिट्यूट का पॉर्स न्यूट्रों न्यूट्रों के बीच भी रहेगा और प्रोट्रों प्रोट्रों के बीच मेगनिट्यूट का रहेगा तो यह हैं पने पास तो याद रखने पड़ेगे कि अडेक्सट रोटবर से इतनी आपको connected हो फ़्राइट गति ед को सकते हैं फिर सकते हैं ऐसा हो fill आ कि ग्हाइब ऑनो कि इतनी का मोल्यूं प्रेजेन्ट एट तो जो बोल सकते हो जब हाँ के कई हम the happenedर के यह अधा एक श्हक्री आपन पैंफार को आपने इसा लींग्व कि इनकी जो रेंज होती हो कापी काम होती है मतलब new class के अंदर तक ही effective होते इसलिए उनका effect electron की उपर नहीं दीखता है बार क्योंग अगर बाहर भी आता तो तो क्या आता तो यह भी अपनने को बताएगि अपने पास यह तो पास बेंट करता तो पोड़ेंट कर सकता है तो शोको सुपों कब्राइब का मैं सकता है इतनी इतनी काम मго Anatique के आदर ही क्याम करते हैं तो डीज आअज these are short range short range versus works only works only in nucleus किसिप nucleus के अंदर ही कराम करते हैं, तो इनकी range कापी कम है, बाकि अगर अपन लिखे हैं, तो एक चीज़ अपन और यहां पर लिखते हैं, लास्ट पॉइंट है कि इनकी जो strength होती हो, कापी जादा होती है, जो gravitational force होता, उससे भी जादा strong होते हो, दो charge के भी जो electrostatic force होता है, चार्ज के भी जो force होता, उसका electrostatic force होते है, उससे भी जादा strong होती है, इनकी strength तो एक point यह दियान अखना पड़ेगा, कि these are these are very strong these are very strong these are very strong with respect to तो से कंपेर करें तो with respect to gravitational force gravitational force sir, यह strong और वीग को मेला के बोले नुक्लियर फोर्सेज strong वीग मतलब जो फॉर fundamental forces में strong nuclear force, वीग nuclear force होता है हाँ हाँ मतलब जो channel बात करना चाहर है, पर दोनों को compare करें तो कापे स्ट्रॉब बीटेशन से जादा मतलब strong होता है, हाँ उससे जादा स्ट्रेंट होती है, उसकी तो चीज़ों इसकी कुछ रेंज होते होगा, ग्रेविटेशनल पोर्स की इतने से इतना ही आता होगा, उससे आप से बात कर रहे होगा, तो ग्रेविटेशनल पोर्स या फिर कषैनल यह हैं, अपने पात, है तो यह होगा, अपने बाद Business के बारे में तो अपन यह ऐसा मानते हैं कि अपने पार इपर सन को और कम करने के लिए वहां पर एक पोर्स होता है nuclear ваши जो की attractive सब्सक्राइब तो यह हैं अपने पास नेग्स अगर इसमें देखें तो वापस अगर अपन एन बैपी रेषयो पर आते हैं तो बैसिकलि एन बैपी रेशो को अपन इसके बोड़ रहेगा या अनिस टेबल रहेगा और यहां पर मैं इसकी हिल्प से एक और चीज बता सकता हूं कि अगर stable है तब तो ठीक है तब तो रेडियो एक्टिविटी नहीं दिखाएगा लेकिन अगर unstable है तो रेडियो एक्टिविटी दिखाएगा तब वो कौन सा पार्टिकल अपने पास की बात करें तो इस टार्टिंग में अपने पास जो होते हैं जैसे अपने जनरल में बोले कि अपने पास अप टू एक्टमिक नंबर 20 तो इस टार्टिंग को जो एकर उनमें देखोगे तो नंबर ऑप न्यूट्रोंस बराबर होते में स्टेवल न्यूप्लियस के बारे में बात कर लाँ सब्सक्राइब के लिए तो नहीं होगा इलियम का मास नंबर टू है अपने पास इस तरीके से अपने पास तो इस टार्टिंग के जो इलिमेंट्स है मतलब यह बोलना चाहरे इस टेबल उनके जो इस्टेबल न्यूक्लियस होते हैं उन सब में क्या होता है नंबर ऑप रोट्रोंस और नंबर ऑप न्यूट्रोंस अपने पास क्या रहेगा वन रहेगा ठीक है और अगर तो इसी चीज को रेखोगे कि अपने पास जो है जैसे 30 के आगे जाओगे तो यह अपने पास 1.13 इस तरीके से फिर अगर तुम आगे जाते जाओगे तो यह बढ़ता जा रहा है मतलब मैं यह कहना चाहरा हूं कि जैसे जैसे अटोमिक नंबर बढ़ रहा वैसे वसे अपने पास एन बाइपी का रेश्यों कर त इस तरीके से कुछ आता है अगर तुम कॉमन बात करोगे जनरल बात करोगे तो ठीक है जेड फिप्टी तक चले जाओगे तो वहाँ पर निकालोगे तो एन बाइपी का रेश्यों जो है अपने पास यह बढ़ता जा रहा है वन पाइंट त्री आ गया यहाद नहीं रखना और इसके मैक्सिम वेली जो होती वह होती उसके अपने बाज मैं आएंगे तो अपने बाइपिकले में कहना यह चाहा हूं कि जैसे जैसे अपन क्या करते जा रहे है अपने को इकस्पेंट करना पड़ेगा कि इस से यह भी पूछा जा सकते है तुम से तो पहलीबात अपने क्या observation दिया कि जैसे जैसे अपने पास is the atomic number is the atomic number atomic number increases इंक्रीजेज अपन देख लेकि एन भाई पी का रेशो जो है यह भी क्या कर रहा है इंक्रीज कर रहा है तो बैसिकले अपने पास इन भाई पी परेशो बढ़ रहा है इसका मतलब क्या है कि proton के comparison में neutron का नंबर ज्यादा आ जा रहा है यह तो मतलब वा रहा है इन भाई पी बढ़ने का मतलब क्या हुआ कि neutron जो है अपने पास हो proton से ज्यादा रहेंगे और यह चीज तो मतलब क्या हो रहा है कि एक पर्टिकुलर अब यह तो इसके पेशें ऊपने बोलगी है कि जैसे जैसे अपन्य क्या करों अपने नंबर बड़ा रहे है वेसे वेसे अपने पास क्या रहा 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 है तो यहां पे अपने पास बढ़ने के साथ साथ अपने पास implications बढ़ेगा तो अपने पास नूकलेस का ओलियूम तो वही छोटा सा है उसमें प्रोटोंस बढ़ रहा है तो जो रिपल्सन है वो अपने पास ज्यादा आ जाएगा ठीक है तो जैसे जैसे प्रोटोंस का नंबर बढ़ता जा रहा है तो जैसे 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 बढ़ रहा है वैसे वैसे अपन जारहा है तो अब अपने पास रिस एटना ज्यादा हो जारहा है कि अगर में उक्वल नंबर में निंट्रोंस ले रहा हूं गर्माद नेट ट्रेक्शन आएगा ईज नुक्लियर पोर्स वो इसको ओवरकम नहीं कर पा रहा है तो नुट्रोंस का नंबर अपने पास इस वज़से क्या हो जाएगा जादा हो जाएगा मतलब यहां पर एसा बोलते हैं कि जैसे जैसे अपन जेड को बढ़ाते जा रहें एक बार में फिल बोल देता हूं वैसे वैस का कंट्रिबूशन तो क्या है वो नुक्लियर पोर्स क्रिएट करवाएगा न्यूट्रोंस न्यूट्रोंस आपस में और प्रोट्रोंस प्रोट्रोंस भी आपस में तो न्यूट्रोंस जो है अपने पास वो क्या बोलते हैं नुक्लियर पोर्स क्रिएट करवाते हैं तो अपने पास वहां पर नूट्रों का नंबर इसलिए बढ़ गया है कि वहां पर ज्यादा नुक्लियर पॉर्स क्रियेट हो सके ताकि रिपल्सन को पूरा सही से बैलेंस कर दिये तो यह अपने ऐसा रिजन देते हैं कि अपने पास ऐसा कुछ हो रहा होगा तो एक तरीके से प् सब्सक्राइब हो जाएगा हाई रिपल्सन तो जो इस स्मॉल एटम से उनमें तो ठीक था क्योंकि वहां पर प्रोटों का नंबर कम था तो रिपल्सन भी कम रहेगा तो नूट्रों सुनके बराबर थे तब भी वो पॉर्स बैलेंस हो जा रहा था नूक्लेस इस्टेबल हो जाते हैं इस कंपेड़ तो प्रोटों तो सो तो अवाइट इस हाई रिपल्सन नंबर ओफ नूट्रों नंबर ओफ नूट्रोंस नंबर ओफ नूट्रोंस इंक्रीजेज थिए नूक्लियस हैं कि नूट्रों स से ज्यादा क्यों आ रहा है तो यह अपने पास रिजजन रहे गा और इसी बैसिस प्र yap altri नूट्रों स वे नूट्रोंस के नंबर के बीच तो जो एकग्राफ बनाने आएगगा अपने पास ग्राभा रहा नहें है कि इधर अपन लह रहें कि न्यूटरॉक्ण और एधर अपन ले रहें कि उसरे यह और इिसफोत यहांपने पास अफ्akah सोच्व सकते हैं दो यहांते हैं अपने पास फ्रॉटम का नंबर से में अपने इक का नमबर जो है बढ़ता जा रहा है तो यह वाली लाइन पो अपने पास अपने पास हो जाएगी हूए तो इस टार्टिंग में जो लेकिन एक पॉइंट के बाद अपने पास क्या होगा कि यह बेल्ट जो है न्यूट्रॉंस की तरफ सिप्ट होने लगेगा इस तरीके से क्योंकि न्यूट्रॉंस का नंबर ज्यादा रहा है अब यह ऐसा नहीं रहेगा कि अपने पास एक करव आएगा यहां पर एक जो है जैसे अटमी नंबर बढ़ता ना तो एक पर्टिकुलर एलिमेंट के आईसो टॉप्स का नंबर भी बढ़ता जाता है तो उन आईसो टॉप्स में से कुछ इस्टेबल रहेंगे कुछ अनस्टेबल रहेंगे तो सबके लिए न्यूट्रॉंस और प्रोटॉंस बना कि जितन का इनबाई पी रेशो रहेगा तो इसको बोलते हैं स्टेबल रेशो निकालोगे तो इसी रीजन में प्रेजेंट रहेगा जो आपन ने यह बनाया है तो इसको अपन क्या बोलते हैं Stability Belt तो basic लेगा तुमको टेंडमली कोई element दे दिया जाए उसका कोई atom दे दिया जाए और तुमसे पूछा जाए कि वो stable रहेगा या नहीं रहेगा तो उसके लिए n byp ratio फाइन करो अगर उसका n byp ratio इस belt में कहीं present है तो इसके लिए कोडिनेट कोडिनेट के साथ उतना पंचेक नहीं करेंगे बस अपने को समझता है कि कोई unknown element दे दिया गया तुमको या मानलों कि future में कोई नया element अपने पार discover होता है तो अगर कोई नया element discover हो रहा है तो तुमको पता करना है वह तो पता जल जाता रहेगा और अगर इधर की साइड आ रहा है बेल्ट के बाहर मतलब क्या है अनिस्टेबल है अच्छा अब अपने पास मानलों की जो है इधर आ रहा है तो इसका मतलब क्या अनिस्टेबल नि Cristo है अगर इसको स्ट्धि गेंगर ना तो अपने बता क्यों क्या जाना चाहता है इस्टिबीट्य में करना हे तो इस्टेबलिटी करना है तो यहां पर भी N by P ratio जो है, वो क्या आ रहा होगा, कि जितना उसको stability के लिए required है, उससे ज़्यादा होगा, बेल्ट में अगर उसको जाना है तो, इसको पन तोड़ा ऐसे लिग देखो, कि इस वाले region के अगर मैं बात कर रहा हूं, तो अगर इसमें point आ रहा है, तो यहां पर बेसिकली वो इस step, क्योंकि वो decay करके तो इसी stability belt में जाना चाहरा है, stable nucleus बनाएगा, तो इसी stability belt में जाएगा, मतलब उसको N by P ratio क्या करना है, इस stability belt में किसी एक element का gain करना है, मतलब अभी उसका N by P ratio जो है, required N by P से क्या रहा होगा, ज्यादा रहा होगा, required मतलब stability वाले region में जाने के लिए जो भी उसका आएगा, उसकी बात कर रहा है, इसी तरीके सा अपने पास अभी जो यहां पर यह element है, कोई nucleus आया, उसके लिए पन देखा, तो वो भी अपने पास इधर आ रहा है, मतलब वो unstable, stability belt में नहीं है, लेकिन यह नीचे की तरह पर इसके belt क है, यह कम रहा होगा, stability belt में जाने के लिए जो भी required होगा, उससे, ठीक है, तो basically अपने पास क्या कर रहा है, कि अगर कोई भी element इस reason में आता है, तो उसका N by P जादा है, required N by P से, मतलब अपना N by P क्या करना चाहेगा, कम करना चाहेगा, N by P कम करने का मतलब क्या होगा, कि ऐसा फिनोमेना या ऐसा चींज न्यूकलेस के अंदर करवाएगा, जिसमें क्या हो रहा होगा, न्यूट्रोंस जो है, वो प्रोटोंस में convert हो रहे होंगे, ठीक है, इसी तरीके जगर अपने इसकी बात करें, तो यहाँ पे जो यह N by P है, इदर अगर कोई element आ रहा है, उसक प्रोटोंस का नंबर अपने पास क्या हो, बड़े, मतब यह ऐसे चेंज कराएगा, न्यूकलेस के अंदर जिसमें क्या हो, प्रोटोंस जो है, वो न्यूट्रोंस में कनवर्ट हो, यह समझ मैं आए कि तुमको, तरी चेंजे तो अल्ला बता दीजे बस, अच्छा, यह तो तुमको समझ मैं आए ना, कि ग्राप के इस तरह, हाँ यह समझ आ गया, और यहाँ पे न्बाइपी जो है, रिक्वाइट से जादा रहेगा, और यहाँ पे तो अपन बोल रहे कि इसका अगर एंद वाईपि रिक्वाइट से जादा है तो यह अगर रेडियो अक्टिविटी दिखाएगा, क्योंकि इसको इसको स्टेबलीटी तो गेंड करना ही है, अनिस्टेबल नुकलिस क्या होता है, एक तरीके से रेडियो एक्टिविटी करने के लोगर में जाएगा तो बेसिकली अगर एंबाइपी रेश्यो की साफ से एक्सप्रेंड करेंगे अपन कि इसका एंबाइपी जो है अभी प्रसेंट टाइम पे और रिक्वाइड एंबाइपी से ज्यादा है करने का मतलब क्या है कि न्यूट्रों बढ़ जाए तो न्यूट्रों की वेल्यू क्या होती होगी बढ़ती होगी वह अपन बात करेंगे कौन-कौन सा इस तरी में अपने पास बोलड़े कर पर कोई एंबाईपी इस रिजन में है तो इसे टेबिटी के लिए उसको जो एंबाईपी चाहिए उससे कम आ रहा उसका इंबाईपी तो तो इस वाले केस में अभी उसको क्या करना है एंपाइपी जो है बढ़ाना है तो एंपाइपी बढ़ाने का मतलब क्या हो गया तो न्यूट्रोंस बढ़ जाए या प्रोटोन को कम करके वो क्या कर सकता है अपना एंपाइपी जो है बढ़ा सकता है क्योंकि उसको इस्टेबिटी गेंड करना है तो इन्वाइपी बढ़ाना पड़ेगा मतलब यहां पर नुकलियस के अंदर ऐसे चेंज लेके आएगा कि प्रोटों किसमें कंवर्ट हो रहे होंगे या फिर बोल दो कि प्रोटों का नंबर जो है वह कम हो रहा होगा न्योट्रों का नंबर ब कौन सा प्रोसेस हो रहा होगा एल्फा पार्टिकल इमिट होगा बीटा हो रहा होगा या पॉजी ट्रों रहा होगा एक को चीजा बन पढ़ेंगे तो इसको अलगलग केस बना के बढ़ते हैं कि कैस वन तो case 1 के अगर आपन बात करें एक मिनिट तो यहां में पहला case ले रहा हूं कि अपने पास जो n by p है तो n by p जो अभी आ रहा है वो greater than n by p required कि stability के लिए stability belt में जाने के लिए जो चाहिए तो यह क्या करना चाहेगा जैसे अपने बात कि कि n by p को कम करना चाहेगा n by p को कम करने का मतलब protons को किसमें convert करेगा neutron में थोरी neutron को किसमें convert करेगा proton में convert करना चाहेगा ठीक है तो यहां पर इसा लिख भी सकते हैं कि इस टाइप की केस के ऐसे जो भी nucleus हाएंगे वो क्या करना चाहेंगे देटेंट्स टू देटेंट्स टू रिड्यूज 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 नंबर ओफ neutrons देटेंट्स टू नंबर ओफ न्यूट्रोंज बाइफ फॉलोविंग प्रोसेस तो न्यूट्रोंज को कम करने का एक ही तरीका उता है उता है न्यूट्रोंज को कम करना मतत्र बेसिकली निूट्रोंज को प्रोटों में क roof कर रहा है तो जो आएगा अपने पास वाजएगा क्याow है व्हुर थीडि के project की बेटा पार्टिकल क्या कर देऊ वो एमेट कर दें तो पहला पनी बात करने इसका बीटा डीक जो बेसे कि आपने पार न्योट ऑब दो aún होगा प्रोटौन में ओगा कल् sounds हुआ है है क्योंकि अपनें वाइपि करना को नूंबर का मुंका नबर बढ़ाना है तो नूट्रों के बेकनल में कूब एक परेजहें परन संक करते हैं मासमें वन पेला कीटिविविशन में तो जीडिंडरों हो गया इसको अपन बोलेगी proton में convert हो तो proton मतलब मास में मास में वन का कंट्रिविशन और चार्ज वी आएगा इसके वजह से प्लस ऑन तो एक्सन बैलेंस करना है तो मास तो आपने पास पर चार्ज अपने पास मैंनस वन तो इलेक्ट्रों आजाएगा तो basically यह क्या करेगा neutron जब है proton में convert होता तो साथ में electron भी एमिट करता है तो जो यह electron पार्टिकल यहां पर निकलता हो तुम को ध्यान रखना पड़ेगा जिसको अपन नाम देते हैं एंटी न्यूट्रिनों कि इसके ऊपर कोई चाट नहीं होता है कोई मास रहेगा तो नेकलता क्यों है सर यहां पर देख अपन ऐसा कूछ बोलता है तो नहीं है लेकिन मेरे को प अब यह अपने पास इलेक्ट्रों यह बाहर नकल रहा है जैसे यहां पर मोमेंटम एक से तो जो इलेक्ट्रों निकल रहा है इसी के को बैलेंस करने के लिए अपने पास एको पार्टिकल निकलेगा जो की माइनस एक्स मोमेंटम करेगा तो अपने एक्स कर देते हैं मोटा मोटा तो यह फिजिक्स वाले ज्यादा अच्छे से बता पाएंगे कुछ फोर्स बैलेंस वगरा लगाते होंगे तो लेकिन रीजन बादी डीप में नौल्मल मैंटर साथ में अजया निकल लिए तो फिर उसके साथ एंटी मैंटर भी एसोचीज बिल्कुल बिल्कुल एकदम सही पगड़े हो उसे से रिलेटे रहा है तो उसके हिसाफ जा जो सामझ में आरा होगा तुमको ठीक है यहाँ तो यह हैं अपने पास, फिलाल थो ध्यान रखो कि एक और PARTICLE निकलेगा आपकर ن 95 0 तो यह प्यां रहास है जिसको पन बोल हैं Tus ने को आपकर ना। तो यह हैं अपने पास कि अगर अपने पास इन वाई पी रेशों जो है ज्यादा आरा रिक्वाइट से मतलब क्या करना चाहेगा न्यूट्रोन कम करना चाहेगा और प्रोटोन बढ़ाना चाहेगा मतलब न्यूट्रोन का प्रोटोन में कनवर्जन होगा तो इस प्रोसेस से होता है तो न्यूट्रोन प्रोटोन में कनवर्ट हो गया साथ अप बात करें कि एक element के लिए अगर肉 रिप्रेज़ेंट करें गूंग इस तरीके क्योंगि इसने शरा ने चैन्ज होओ वाला समझतो एक सारीप्रेज Already has a sir ये अपने पास वह होगा तभी अपने पास नुट्रों प्रोटों निकल के नहीं आएगा तो बाहर तो अपने को वेलोसिटी निकलेगा हुआओ तो फास्ट मुविश्टों से ताथ निकलेगा है उन्हें को एक भूषटी कल निकलता है एंटी घ्योटिकल अधना थना on तो यह अपने पार इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे अब अगर आपन बात करें कि वाई का एटॉमिक नंबर क्या रहेगा तो देख सकते हो इधर अगर आपन बात करें तो जेट था चार्ज इसमें से निकल गया तो चार्ज तो बैलेंस रहेगा मत एक तरीके से प्रोटों का नंबर मलोग बैलेंस करना अपने को तो यह माइनस होने तो यहां पर अपने पास कितना जाएगा जेड़ प्लस वन वेसे भी देख सकते हूं कि अपने पास क्या हुआ है रीजन में यहां से समझना राएगा कि justementkung ज्यों है प्रोटों में कंवटत हुक है की उत्म प्रोटॉन में कंवर्ट में ने क्या पास मांस किया जाएगा क्यों है अपर प्यूосन थे पास बीटा डीकी हो रहा है तो महांơn पर जो प्रेंट नूंकल तो इसका भी मास नंबर ए है और इसका जैड और इसका जैड प्लस वान है तो इनको अपन क्या बोलेंगे आइसो बार समझ में आए गई है तो इस ट्राइब की जो डॉटर और पेरेंट रहेगा उसमें क्या रिलेशन रहेगा कहीं पर बनते हैं इस तरीके जोशन आते हैं इसे तो यहां पर अपने पास क्या बन रहा है अचा एक यूनिट से बढ़ जा रहा है जैट प्लस वन तो दो चीज अपने यहां से लिख सकत आइक गुसरे के आइसोबाड उत समय लिकलो की पर और एंड टोर्टर को से पे रंट एंड डॉटर को सा नूटलिएश या एलिमेंट द्रीन दुलो मिन पर यूज अथ कह ए habe कि उनों क्या होते हैं गुसरे के आई ऑट आट इंड समस्कान पोजिशन ओव position of daughter element daughter element element shaped toward left one on the left right toward right side by one position by one position in periodic table in periodic table meaning that the item number is 92 which is 93 so what will happen in one position this will continue in periodic table because in periodic table we will increase order of elements increasing order of elements arrange this so we want to say this okay, this is the point clear to you go okay, let's go so this is the question question what relationship is the period table which is the way we can do this okay, so this is the point that we have to take the question that we will take the question and if we will give a new place we will know how to do it how to do it and how to compare and how to do it and how to do it and how to do it what is the point so that we can ask how to do it and how to do it and how to do it that we can ask सकता है, neutron का number कम किया जाता है, protons का number बढ़ाया जा सकता है, मतलब beta particle decay कर देगा, basically beta particle decay करने का मतलब है कि nucleus के अंदर जो है, एक neutron वो है, proton में convert हो गया है, और साथ में अपने पास beta particle बनेगा, जो कि nucleus से 12 जाएगा, तो इसलिए पने उसको बोल रहे, beta decay, that is electron decay, ठीक है, case to open ले लेता है, अच्छा इसमें ऐसा नहीं कि एक ही तरीका है, इसमें एक और तरीका आता है, neutron को भी बाहर निकाल लेता है कुछ elements, लेकिन अपने syllabus में नहीं है, इसलिए पन उसको पढ़नी रहे हैं, ठीक है, तो मैंने बोला कि एक ही तरीका है, तो ऐसा नहीं कि एक ही तरीका हो सकता है, उसके लगा और कुछ नहीं हो सकता, जैसे मैंने पहले बोला, कापी सारे तरीकी हो सकते हैं, अपने कुछ certain process ही पढ़ने हैं, तो अपन उन्हीं की बात कर रहे हैं, बस, तो case 2 अगर अपने ले ले हैं, तो case 2 में अपने पास क्या है, number of neutrons divided by number of protons, that is n by p ratio, यह जो है अपने पास, यह required stability के लिए उससे कम आ रहा है, तो अगर उससे कम आ रहा है, तो इस तरीके के जो isotopes रहेंगे, जो elements रहेंगे, जो atoms रहेंगे, या जो nucleus रहेंगे, जो क्या करेंगे n by p के ratio को increase करना चाहेंगे, और increase करने के लिए वो proton का number बढ़ाना चाहेंगे, ठीके, तो चाहिए अपन जनरल वे में लिख सकते हैं, कि search nucleus, यह एलफा पार्टिकल की बात करेंगे, तो वहाँ पे अपने को कुछ हो रहाएगा, search nucleus, try to increase n by p ratio, इसको बढ़ाना चाहते हैं, तो इसके अपने पास क्या है, तीन तरीके हैं, बदद तीन प्रोसेस हो सकते हैं, जिनके basis पे, या जिन में अपने पास क्या होता है, n by p ratio जो है, increase करता है, तो जैसे वहाँ पन सिर्फ एक पढ़ रहे थे कि neutron किसमे हो गया, proton में convert हो गया, यहा तो इसके केप्चर होता है, उसमें भी सिम्ची होगी, ठीकें, तो देखते हैं, पहला इसमें एडिंग होई डालो, अच्छा है, अगले उसमें ले लेते हैं, कि इसमें जो पास्ट रहेगा, तो इसमें अल्फा डीके, अल्फा डीके, तो अल्फा डीके के अगर आपन बात करें, तो इसमें अल्फा पार्टिकल निकलेगा, तो बेसिकले अल्फा पार्टिकल का अपन ऐसे दिखाएंगे, कि अपने पास जो है, यह एक, क्या बोलते हैं, नूकलेस है, रेडियो एक्टिव, बेरेंड नूकलेस, और यहां से लग अपने पास डीके होगा, तो यह लिस्स कर तो इसपर टॉटल बद्स मतलब, यह अपने पास हैं, मillyूंत का रई होगया, तो यह तो चार्ज civinar, अता यहां गेडास पर बीद्स गर्लाधा, यह विए अन्टिज पर शियला मास पीडा माइन स्टोे पर्टिकल जाएगा जिसको बोलेंगे क्याएड något कि यह दोनों है अपने पास यह about करें तो अपने पास क्या कि वरा कि हमराइं है fak później खरेंगे तो यह तो निकल गया इसको फैंपर अपन बोल दे रहें कि अधिकल तो अब तुम से जैसे पन पहले बात कर रहे थे रिलेशन की अपने पास क्या होता है क्या क्या रिलेशन हो सकता है तो पहली बात अपने को एक ची देखने को मिल रही कि संफ पास लग रखज और आकने दऊएंगा अपने पास बिवाइड रखर राख लिएड मानद से कंदा धुरता आपनाएंश नम्बष इन मांस नमा यहांपे टना माइनस भी फ्र। तो यह अपने पास number of neutrons उगा divided by z minus two यह एंबाई पी रेश्यों यहां पर रहेगा और इन दोनों को अगर compare करोगे तो यह जाधा आएगा तो यह हैं अपने पास बागी अगर आपन देखें तो यह बता दो रिलेशन क्या रहेगा इन में कोई सोच के बता सकता है कि parent and daughter elements are and position of position of daughter element daughter element left side left side by two position by two position isodipers isodipers बन जाएगा सर वही बता रहा था सर मैं भी नहीं समझ में आ रहा है बिल्कुल अच्छे सा वही बता रहे हैं तो यह isodipers होते हैं isodipers अपने बोल जाते हैं कि neutrons minus protons अपने पास क्या रहेगा उनमें सेम रहेगा तो यहां पर अगर neutrons minus proton करोगे तो यहां पर तो क्या आजाएगा अच्छे neutrons तो अपने पास आगे ए माइनस जेट प्रोटोन अपने पास होगे क्या जेट तो यह अपने पास आजाएगा प्लस टू माइनस करोगे तो और माइनस प्रोटों का नंबर तो न्यूट्रों माइनस प्रोटों करोगे तो अगेन फिर हो जाएगा यह प्लस टू तो इस तरह किता आएगा तो देख सकते हैं यहां पर कि अधर सिप्ट होगा यह अपने बात करी लिए तो दिख जाता ही जिली कि एटोमिक नंबर में जो है क्या चेंज आया है उसके साफ़ सपन बढ़ता सकते हैं ठीक है तो यह तो अपने पास एल्फा पार्टिकल से रिलेटेड तो इसमें इतना रियानक ना होता है कि क्या चे बात कर लेते हैं जिसकी होता है यहां पेबन बात करेंगिंगे हां डिठा पोजीटिव डीके तो बीठा पोजीटिव डीकई अपने पास यहां पे बेसिकली अगर देखें एक्ष orbits बाहिए की प्रोट पर्यंटे को बोलते हैं उसको यहां प्लूस से भी पाल्टे कर देते हैं तो यह अपने पास यह को स्री अपंज फ़रकgeordटा वह तहां प्लूस कर देंद चाहिए रशार्ज का फार्ण gentleman यह अपने पास कएगा पोजी टोन डाएगा और साथ में एक और चीज अपने पास आएगी क्या न्यूट्रीन ओ अपने को टाइम क्लास में वही करना पड़ेगा जितना कम वह उतना वेस्ट करेंगे तब सलेबस होगा अपना तो यह है अपने पास इस तरीके से प्रोटों का न्यूट्रों में कंवर्जन होगा तो प्र तो इसे दिखाएंगे कि अपने पास यह पास यह परेंट निपलिये ऐग अपरेंट निपलिये और इधर अगर आपन देखें में भी तुमारा और जीनिक क्लास स्टार्ट हो वापस है उसमें वादूर सर पढ़ाएंगे तुमको जी उसी तो यह अपने पास मालों की कटने बोलने कि अपने पास ऑपने पास जेर निकल रहा है पो जिट रही हाऐ तो निकल रहा है दीज़का तो यहां पने पास लेगा गैँन है और उपर मास तो सेम ही रहेगा तो इसका भी क्या रहेगा तो इसमें भी देख सकते हो कि पेरेंट और डॉटर नुक्लेज जो है यह तो नों क्या रहेंगे आई सो बार रहेंगे यहां पर अटोमिक नमबर जो है एक से कम हुआ है तो यह चला जाएगा लेफ डारेक्शन में जाएगा तो वही सब चीज़ लिख सकते हैं यह है अपने पास कि यहां पर अपन वैसे बोल सकते कि पेरेंट एंड डॉटर नुक्लेज रा रहेंगे मास नंबर जोनों का सेम है और यहां पर अपने पास क्या हो रहा है एक उनिट से कम हो रहा है तो अगर पने पास यह ले है तो लेफ्ट साइट बाइवन पोजिशन इन प्रियोडिक्ट टेबल क्ले रहे गए है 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 आवा जा रहा है तुम लोगों यह सब्सक्राइब हो कभी-कभी कि हां जिंगा है तो यह अपने पास हो गया लास्ट अपने इसमें लिखेंगे क्या के कैप्चर तो लास् सेकेंड अपने पास ही हो गया बीटा पॉजिटिव डीके थर्ड लिखो इसमें अच्छिसमें एक और चीज़ अपने को देखना पड़ेगा कि जैसे अपने बोला कि एन बाइपी रेश्यों कर अपने को क्या करना है बढ़ाना है तो उसके अपने तीन तरीके लिख लिए तो यह अपने को लिखना पड़ेगा कब कौन सा होगा तो बीटा पॉजिटिव हो गया लास्ट अपने पास इसमें जो आ जाएगा वाएगा क्या के कैप्चर या इसी को यह से भी लिख सकते हैं कभी-कभी के इलेक्ट्रॉन कैप्चर तो के मतलब यह है की के सेल के सेल हमार किसको लिखता है पहले सेल से क्या अपने लेट लेता है कि ऑपने पास है बृजिविली चारजट और यह अपने पास क्या है इसमें पहला सेल रहेगा यह अपने पास दूसरा सेल रहेगा और यह अपने पास तीसरा सेल रहेगा इस तरीके से चलता रहेगा ठीक है तो यह अपने पास फास्ट सेल तो n इकोल टो 1 second cell n equal to 2, third cell n equal to 3, first cell मतलब k cell, second cell मतलब l और third cell मतलब अपने पास m, तो k, l, m इस तरीके से, ठीके, तो अपने पाँ basically क्या होता है, कुछ elements में क्या होता है, कि अपने पास जो है, कि k से ले, first cell में कोई electron दो रहे गई, तो nucleus क्या करता है, इसके electron को अंदर capture कर लेता है, मतलब अट्रेक्शन से खीच लेता है, तो तब क्या होता अपने पास, कि इसमें जो proton होता है, nucleus के अंदर, वो proton क्या करेगा, जो electron आएगा अंदर, उसके साथ combine हो जाएगा, तो proton, electron के साथ combine होगा, तो अपने पास क्या बन जाएगा, ज्यांसे देखो कि तो balance करोगे, तो neutron बन जाएगा, तो एक यह भी तरीका है neutron बनाने का, कि जो case cell है, first cell है, क्योंकि सबसे पास तो वही पढ़ेगा nucleus के, तो वहाँ से electron अंदर कर लेगा, और proton और neutron अपस, electron अपस में combine होके neutron बना लेगा, अब एक और चीज़ यहां पर होती है, कि जैसे ही यह electron अंदर गया, तो यहां पर एक valency आ जाएगी, तो energy emit करते हैं, तो वो energy जो निकलेगा, उसको अपने इसे बोल देते हैं, कि साथ में आपए X-rays निकलेगी, बतोई X-ray की range में निकलेगा, तो उसे अपने पास आ जाएगा, तो यह कुछ है अपने पास, तो यह हैं अपने पास, तो यह होगा कि अपने पास, तो परोसेस तो यहां पर यही हो रहा है कि नूखलेस ने अलेक्टन ऑपस में मिลके नूटर बना दे रहा är, मत्दब प्रोट duration का conversion हो गया, नूटरॉन में इलेक्टरोन को capture करके, k cells है, पहले cells है, इसलिए उसको नाम दे तो एनेजी निकलेगी उसके अपनिया पर बात कर लेंगे तो इसी जी को लिख लेते हैं और तो क्या कि तो फिल दा वैलेंसी तो फिल दा वैलेंसी तो आप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप्याप् अधिन प्ल जान है अधिन में अधिन आग bubbles dużo चेटों लुट है अधिन अधिन गैस्छいました एकेशSnow यह होग अपने पास अगर वही इसको अपन एलिमेंट के फर्म में लिखेंगे तो एसे लिखेंगे यह अपने पास XAZ है है युज्ञ पर स्लाइड ऊपर करती है तो इसमें अपने पास क्या होगा एक एक है रहे जो है ने उकलेस के अंदर चला गया तो यह अपने पास Z-1 बन जाएगा और साथ में अपन बोल रहे हैं कि एनर्जी निकल रही है तो ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे कि न्यूकलेस ना एक लेक्ट्रॉन अंदर ले लिया अब यह एलेक्ट्रोन जो आ रहा है कौन से आ रहा है के इसल तो इस तरिके यह बन कि आइस बार बनेंगे और रिलेशन भी सेम रहेगा कि अपने पास क्या होगा लेफ्ट साइड में क्या होगा वन पोजिशन से सिप्ट होगा क्योंकि यह पेट्रॉमिक नंबर जो हैं वन यूनिट से कम हो जा रहा है मतलब यहां पर जैसे पहले 44 होगा तो अब अपने पा से सिप्ट हो जाएगा ठीक है तो यह केप्चर था अब यहां पर यह चीज़ों को ध्यानकना पड़ेगा कि कब कौन सा ट्रांजिशन होगा कब कौन सा केप्चर होगा तो यहां पर नोट डाल के लिख लो याद करने वाली बात है यह आता है क्यू वेल्यू के बैसिस पर कि अगर अपने पास जो है जिस एलिमेंट के अपन बात कर रहें अगर उसका अगर अपने पास कोई एलिमेंट गीवन है और उसमें अपने पास एलिमेंट की बात कर रहें जिसके अपन बात कर रहें कि इन बाइपी जो है और रिक्वाइड इन बाइपी से कम है तो यह कैसा निकालते हैं अपने बात कर रहें तो अगर अपने पास एक एलिमेंट की बात कर रहें उस एलिमेंट में इन बाइपी जो है अगो रिक्वाइड इन्वाइपी से कम है तो अपने बताई कि तीन प्रोसेस के तुरू क्या कर सकता अपना इन्वाइपी बढ़ा सकता है तो कौन सा प्रोसेस होगा उसके अपन बात कर रहें तो वहां पर बात करें on the basis of atomic number कि अगर उसका atomic number 82 से जादा है तो वह alpha dk कराएगा पुरा याद करने वाली चीजिए ठीक है और अगर उसका atomic numbers जो है अपने पास जैट जो है यह अपने पास 82 से 27 के बीच है तो 82 से 27 के बीच है तो यहां पर अपने पास जो है के capture भी हो सकता है और पॉजिट्रोन भी हो सकता लेकिन alpha नहीं होगा तो इसके लिए अपने पास condition ऐसा कुछ लिखते हैं देखो अपन अगले page में लिख लेंगे आप और चीज़ा लिखनी पड़ेगी दूसरा में लिख देता हूं कि अपने पास Z अगर क्या है 27 से कम है तो अगर 27 से अपने प पास जो है अपने बात कर रहें एंड़ाइपी रेश्यो जो है एंड़ाइपी स्ट्रिक्वाइट से कम है तो इसके लिए अपने लिखाए कि अपने पास क्या है तीन प्रोसेस की तुरू एंड़ाया जा सकता है तो कब कौन सा होगा तो अगर 82 से इसका इटमिक नंबर ज् गर यह रिटर्ण करता है किस के उपर q value के ऊपर क्यों आप तो साथ में उसको q value देना पड़ेगा तभी यहां पर आंसर बता सकते हैं तो अगर अपने पास जो है यह क्यों वेल्यू जो है अगर 1.0061 मेगा इलेक्टोन ओल्ट अगर इस से कम है तो अपने पास क्या होगा के कैप्चर होगा थब तो दिक से और अगर अपने पास जो है क्यों वेल्यू जो है अगर यह ज्यादा है 1.0061 मेगा इलेक्टोन ओल्ट यहां पर दोनों हो सकता है मेभी बीटा पॉजिटिव और मेभी के कैप्चर और बहुत बीटा पॉजिटिव डिकेज दिस पोजिटर नीके और मेभी के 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 पोजिटिव यह व्यवी हो सकता है और बहुत दोनों भी सै्मिलिटेनिसली हो सकते ही कुछ पूरा याद करना पड़ेगा इस तरीके से तुम कुछ कैसा समझ सकते हैं तो बैसिकली इस प्रोसेस को होने के लिए कुछ एनर्जी चाहिए होती होगी जो क्यों को ही यूज कर लेता है कर सकते हो तो यह इस तरीके समको पूरा याद रखना पड़ेगा कि कब कौन सा हो रहा है के स्ट्री लास्ट लिखो तो के स्ट्री में अपने पास जैसे मालों कि तुमसे बोल दी कि अपने पास एक न्यूक्लेस है जिसका एन्भाई पी जो आ रहा हो तो रिक्वाइड अब Über ી संके बराबर ही है तो अगर तुमसे पूचे कि वहाँ पर किस तरीके का चेंज घोगा है तो तो यहां पे ऐसा कुछ नहीं होगा यहां पर सिर्फ अगर कोई चोजन्ज हो सकता तो सिर्फ energy का T तो यह अपने पास stable nucleus बन गया हो तो जब यह बना होगा तो हो सकता है इसके साथ कुछ extra energy associate हो तो यह उस extra energy को एमिट कर देगा गामा radiation की form में तो जब भी अगर ऐसा question पूछा जाए कि कौन सा radiation होगा किस तरीके का पार्टिकल्स डीके होगा और तुमको जो एन बाइपी है अगर वो रिक्वाइड एन बाइपी के बारा बारा तो बतलब वहां पे सिर्प एकी पोसिबिटी कि वह अगर उसके पास ज्यादा इनर्जी असोसेट है तो से इनर्जी को गामा इसके लाव कोई और दूसरा तरीका वहां पर कुछ और होगा नहीं तो यह था लास्ट तो ठीक है इतना ही है तो अभी तपने पास क्या रहेगा कि जो पैरेंट अलिमेंट और डॉटर अलिमेंट दोनों क्या सेमी है इसमें तो कोई फरक है नहीं है अगर से डिफाइन कंड़ना चाहोतो वियसे हैं तो यह की ही तो डिफाइन कंड़न की वैसे जरूत भी नहीं दो ठीक है तो यह अपने पार नुक्लियर केमेस्ट्री का चेप्टर इसमें अपने पास एक क्योशन है उसको बात में कर लेंगे क्योंकि टाइम अपने पास काफी काम बचा है